गोंडा पुलिस ने प्रापर्टी को लेकर हुए मडर का किया संसरी खेज फुलासा दादा के हत्याकांड की मास्टर माइंड निकली उनकी सगी पोती यूती समेत तीन गिरिपतार पुलिस ने रेटायर रेल कर्मी बाटेशरी चाहान हत्याकांड का खुलासा करके हुए आरोपी सगी पोती समेत तीन आरोपियों को गिरिपतार किया है आरोपी पोती रिंकी चाहान ने अपने दोस्त दिने चाहान के साथ मिलकर बाबा की संपत्ती हड़पने के लिए हत्या की साजिस रती थी साजिस के तेट बीते 21 जुलाई को आरोपी दिने चाहान ने सलमान अखलेस पाधिया को ले जागते बाटेश्री चाहान के घर पर छोड़ दिया था वनने जुलाई को देर राट में ही आरोपी सलमान और अखलेश उपाध्या ने रिंकी और दिनेश चौहान के कहने पर पुलाडी से मार कर हत्या कर दिती हत्याकान को अंजाम देने के बाद दोनों आरोपी मौके से फरार हो गये थे बीते 20 जुलाई को 77 वर्तिय भाटेश चौहान का सो संदिक परिकितियों में पाया जाता फिलाल मनकापूर कोत्वाली पुलिस ने आरोपी सलमान अकलेश उपाध्या और आरोपी मौती रिंकी चौहान को ग्रेपतार के जेल बेद दिया पुलिस का कहना है कि फरार आरोपी ग्रेश चौहान की ग्रेपतारी के लिए कि में लगा दी गई है जल्द ही उसकी ग्रेपतारी कर ली जाए आए दिखाते हैं मामले को लेकर पुलिस सदिच्छा गोंडा विनीज जैसवाल का क्या कहना है 20 जुलाई को थाना मनकापुर फुलिस को सूचना प्राप्ट हुई थी कि थाना चेतर के भरव भट्टा नाम के गाउं में एक 78 वर्षिय बुजरुकी किसी द्वारा हत्या कर दी गई है इस दूशना पर तकाल, फुलिस और उच्छाधिकारियों द्वारा मौके पर पहुच्छ के ज्यांच की गई इस प्रकरण के संबन्द में जो मृतक हैं उनके पौत्र वधू के द्वारा लिकित पहरीर के अधार पर सुसंगत धराओं में इसमें खाना मनकापुर पर अभ पुलिस द्वारा इसमें तीन शातिर हत्य अभ्युक्तों को पुलिस द्वारा गिरहतार किया गया है जिने आज जेल भेजा जा रहा है इस घटना के संबन्द में जब इनसे विशित पूश्टाच की गई तो जो इसमें आरोपी पकड़े गए हैं इसमें मुख आरोपी औ पूरी घटना की जो मृतक हैं उनकी सगी पौत्री जिसका नाम रिंका चौहान है वो निकल कर आई है और पूश्टाच में इसके द्वारा बताया गया कि इस घटना में इसने दो अभ्युक्तों सलमान और अखिलेश उपार ध्याय इन दोनों का साथ लिया जिनके द्वार पूश्टाश में जो मुख्यविक्ष है रिंका चौहान इसके द्वारा बताये गया कि इसके दादा की काफी संपत्ती है कई बीगे जमीने हैं और रिंका चौहान के चार भाई और एक और बहन है इसका ऐसा कहना है कि कुछ वर्ष पूर्व तक ही अपने बाबा के घर में उनके साथ रहती थी लेकिन जब से उसकी दादी किम्रिट्य हुई इसके दादा से इसके संबंध बिगड़ गया वो अकसर इसको कड़े शब्न बोलते थे गाली बगएरा देते थे इसको घर से निकाल दिया और धीरे-धीरे करके अपनी संपत्ती का कुछ हिस्ता अपने एक पोते के वाइफ के नाम इन्होंने कर दिया था और ऐसा इसका कहना है आरोपी का कि और भी संपत्ती वो देने के फिराग में से कि और भी संपत्ती क्योंकि वही पुत्रवधू इनकी सेवा पिछले कुछ बर्स से कर रही थी और वही वादिनी मुकत्मा भी है तो इसे ऐसा अंदेशा था कि जिरे जिरे और भी संपत्ती वो अगर जिंदा रहे तो सभी संपत्ती जो है एक पुत्रवधू के सरस्पती के नाम ये कर देंगे तो इनको राश्य से हटाना है इसने पूरी योजना बद तरीके से इसकी प्लानिंग की सलमान और अखिलेश को इसने 18 तारिक को रिंका चोहान जो मास्टर माइंड है फ्लाइट का टिकेट बुक कराकर पूने चली और अपने मित्र जो इस दिनेश है उसको यह ड्यूटी दे गई कि आप इन दोनों जो आरोपी हैं सलमान और अखिलेश इसको 19 तारिक यानि घटना की राज को 11 बजे आप गा जो दोनों आरोपी हैं पहले गला दबाकर मृचक को मारने का प्रयास किया गया लेकिन जब इनको पूरी आश्वासन नहीं हुआ कि उसकी मृच्य हुई है तो पास में पड़े कुलहारी से इनों ने उसके गरदन और फीट के कई बार किये और फिर उसको मरा हुआ समझके बहां से मौके पर फरार हो गए इस प्रकार पूरी घटना का अनावर्ण करते हुए पूरी शड़यंतर का खुलासा किया गया है इसमें तीन अभी गिरफ्तार किये गए हैं